जैपुर के होटल रमाडा के मेनारी क्लब पर शुकरवार देर रात पुलिस ने बड़ी कारवाई करते वे नशा करते 16 लड़कियों और 28 लड़कों को पकड़ा है इस चापेबारी में होटल का स्टाफ भी शामिल पाया गया है पिछले कई दिनों से मिल रही शिकायतों की आधार पर पुलिस ने ये कदम उठाया जैपुर पुलिस कमिशनर बीजु जो जोसेफ ने बताया कि शहर में रात 11 बजे की बाद नाइट कलब चालू नहीं रह सकते बावजुद स्केर अमाड़ा होटेल में देर रात तक कलब और शरापाटी चलने की सूच ना मिली है शिकायत का सत्यापन करने के लिए पहले सिटी स्पेशल टीम को मोके पर भेजा गया जानकारी सही पाए जाने पर रात धाई बजे पुलिस ने होटेल में रेट की जो सुबह साड़े चार बजे तक चली इस ओपरेशन को ACP प्रोटोकोल प्रदीप यादाव और एडिशनल DCP प्रोटोकोल रनवीर मीना के सुपरविजन में अन्जाम दिया गया पंदरा थानों की पुलिस और पुलिस लाइन से भी फोर्स को बुलाया गया लोकल थाना आदर्शनगर को पहले से जानकारी नहीं दी गई थी और कारवाई के बाद सूचित किया गया था इसके अलावा पुलिस ने सभी 16 लड़कियों के कोटपा एक्ट यानि नियम के विरूज सिग्रेट हुक्के का स्तमाल करना उनके अंदर चालान कार्थ का छोड़ दिया गया जबकि 28 लड़कों को शान्ती भंग के तहत थाने पर रखा गया जैपर पुलिस कमिशनर के आदेश अनुसार शहर में डिस्को पब बार रात 11 बजे तक ही संचालित किया जा सकते हैं देर रात तक संचालन करने पर कारवाई की जाएगी हालांकी कुछ बार पब और होटेल को इस नियम में छूट दी गई है बसरते कि उनका यहां पर बजने वाला संगीत की आवाज परीसर से बाहर नहीं जानी चाहिए हुक्का परोसने के लिए भी सकत नियम बनाए गए जिनके अनुसार अलग से स्मोकिंग जोन होना जरूरी है मेनारी कलब के खिलाफ FIR दर्ज करने की प्रकिरिया अभी जारी है सुबह साड़े आठ बजे तक किसी भी तरह की रिपोर्ट नहीं दी हुई है दर्ज भी नहीं हुई है कलब में डिसको और शराब पार्टी की दोरान हुक्का परोसा जा रहा था जो नियमों के खिलाफ है कारवाई की दोरान पुलिस ने कलब में शराब और हुक्का परोस्ते वे देखा पुलिस के इस बड़ी कारवाई ने जैपूर के होटेल और नाइट कलब संचालकों को सक्त संदेश दिया है कि नियमों का उलंगन करने पर कड़ी कारवाई होगी यह चापे मारे शहर में कानून व्यवस्ता को बनाय रखने और अवैद गती विदियो पर नकेल कसने का एक महतोपून कदम है